नमस्कार, मैं Saurabh Mishra स्वागत करता हूं आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल E Gurukul में। फ्रेंड्स, जो लोग मुझे परीक्षा गंगा पर देख रहे हैं उसको भी नमस्कार। चलिए, हम लोग केंद्रीय विद्यालय लाइब्रेरियन का जो केंद्रीय विद्यालय में वैकेंसीज आई हैं उसके लाइब्रेरियन कोर्स के चैप्टर नंबर वन में यूनिट वन चैप्टर नंबर टू के क्लास फोर को कर रहे हैं। ठीक है, ये फोर्थ क्लास स्टार्ट हो गई है और आज इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं five law of library science. बेटा ये ऐसा टॉपिक है ना कि इसमें से पक्का एक क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड परसेंट, एक दो क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं। इसलिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है हमारे लिए कि हम इस लाइब्रेरी साइंस के जो भी इस लॉ ऑफ लाइब्रेरी साइंस का जो चैप्टर है वो बहुत अच्छे से कंप्लीट करें। बहुत बेसिक से क्वेश्चंस आते हैं क्योंकि केंद्रीय विद्यालय लाइब्रेरियन का आप केवीएस का लाइब्रेरियन एग्जाम दे रहे हैं तो बहुत बेसिक से क्वेश्चंस आएंगे, बट वो इतने बेसिक्स भी नहीं होंगे कि आप बिल्कुल भी <clears throat> उनको लाइटली ले लें। कुछ टॉपिक्स हैं इसमें जो हमने कवर करने हैं। सबसे पहले जो स्टूडेंट्स पेमेंट के लिए डिस्कस कर रहे थे कि सर मुझे पेमेंट को लेकर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उनके बारे में आपको बताना चाहूँगा। बेटा आप लोग के पास देखिए दो मेथड्स हैं, मैंने बताया है आप लोग के पास। आप ये अकाउंट डिटेल्स ले सकते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट है, Saurabh Mishra के नाम से मेरा अकाउंट है, अकाउंट नंबर three two nine six five eight two one two three zero और ये S B I N zero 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 one six eight zero five. ये आपके अगर अकाउंट डिटेल में आप पेमेंट करना चाह रहे हैं तो इस पेमेंट के मोड से आप वन ट्रिपल नाइन की जो कोर्स फीस है ये आप पेमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज आपके पास फ़ोन नंबर भी है, ठीक है, जिससे आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम और भीम से पेमेंट कर सकते हैं seven double zero seven five double nine six two nine पे। ठीक है, कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो इस पेमेंट को प्रॉब्लम को लेकर, मिस्टर शिवम जी का नंबर आपके पास यहाँ पे है seven eight double zero one three double triple four six. आप इस पे पेमेंट करके शिवम सर से बात कर सकते हैं। कोई डाउट होगा, कोई क्वेरी होगी आपकी, आपकी वो सॉल्व करेंगे। चलिए, मेरी जो ये वीडियोस हैं कहाँ पे अवेलेबल होंगी, आपको ये सारी वीडियोस संस्कृत गंगा एप्लीकेशंस पे अवेलेबल हो सकती हैं। आप संस्कृत गंगा एप्लीकेशंस पे जाकर ये वीडियोस चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। पेमेंट करने के बाद अगर आप स्क्रीनशॉट शेयर करते हैं शिवम सर के पास या फिर मेरे पास, जो नंबर्स आपको दिए हैं, आपको एक्सेस दिया जाएगा गंगा संस्कृत गंगा एप्लीकेशन पे मेरी वीडियोस का। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक यूनिट वन। हम लोग यूनिट वन में फाउंडेशन ऑफ, सॉरी ये यूनिट टू का पार्ट है बेटा, sorry unit one foundation of library science, यहाँ पे चैप्टर वन की जगह चैप्टर टू होगा। ठीक है, हम लोग आज जो स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर टू, यहाँ पे ये एडिट नहीं हुआ है, चैप्टर टू है। ठीक है, और ये सोशल इंस्टीट्यूशन नहीं होगा, चैप्टर का नाम आप देख लीजिएगा। इसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, five law of library science. ठीक है, five law of library science. इसका जो स्टडी मटेरियल हमने जो कोर्स बना रहे हैं ये कहाँ से ले रहे हैं, इस चैप्टर का IGNOU की जो B L I two two one की बुक है उसका unit number four law of library science नाम से है, और एनसीईआरटी की क्लास इलेवेंथ की जो लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस का जो आपका एनसीईआरटी का बुक है क्लास इलेवेंथ का, वहां से हमने ये कोर्स तैयार किया है। बहुत ऑथेंटिक सोर्स है, तो प्लीज़ आप इन्हीं ऑथेंटिक सोर्स का फॉलो करिएगा प्लीज़ एग्जामिनेशन में, क्योंकि जब भी अगर आप कोई क्वेरी करेंगे या फिर आपको कोई क्वेश्चन करना होगा सॉरी केवीएस को, तो वहां से आप ऑथेंटिक सोर्स को ही रिप्लाई कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जहां से क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है, केवीएस में भी और वेरियस एग्जामिनेशंस में भी मैंने वो सारे क्वेश्चंस देखे हैं और उन क्वेश्चंस को देखने के बाद जो क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं उनको देखे। सबसे पहले five law of library science, ये किसने बनाए थे आप लोग को पता होगा, doctor S R Ranganathan sir ने, father of Indian library science. ये सबसे पहले उन्होंने कहाँ लिखे, ये लॉ उन्होंने कहाँ बनाए थे या कहाँ लिखे थे? <clears throat> 1928 में उसको फॉर्मुलेट कर लिया था। मतलब उनके पास ये था कि मुझे ये लाइब्रेरी साइंस में कुछ करना है, या कुछ उन्होंने लॉ छोटे मोटे बना लिए थे, ये फाइव लॉज, ठीक है। बट अभी तक उन्होंने इसको पब्लिश नहीं किया था, बन तो गया था, लोगों के बारे में उसको बता रहे थे, डिस्कशन चल रहा था, लेकिन अभी भी ये बुक्स या ये लॉ पब्लिश नहीं हुए थे। तो बन तो गए थे, फॉर्मुलेट तो हो गए थे, मतलब इनका जन्म हो गया था, ये लोग ये फॉर्मुलेस डिस्कशन और डिबेट के फॉर्म में तो थे, बट अभी तक ये पब्लिश नहीं हुए थे। सबसे पहले इसका जो पब्लिकेशन हुआ था वो उनकी बुक थी five law of library science, और ये सबसे पहले पब्लिश हुए थे 1931। ये इंपॉर्टेंट ईयर है, प्लीज आप लोग याद रखिएगा हमेशा। केवीएस में और इसरो लाइब्रेरी असिस्टेंट में, डीआरडीओ में भी कुछ जगह पे ये क्वेश्चन आया है कि फर्स्ट पब्लिकेशन कब हुआ था five law of library science का। Doctor S R Ranganathan sir ने सबसे पहले कब पब्लिश किए थे ये law? The answer is 1931। Okay, question आया हुआ है, five law of library science was first published, कब हुए थे? 1931 में। और एक इंपॉर्टेंट बात लाइब्रेरी साइंस से जुड़ी हुई ये घटना, जो ये साल में इंपॉर्टेंट घटना थी, यही मेलविल डेवी का डेथ ईयर भी है, ठीक है, यही इनका डेथ ईयर भी है। तो ये याद रखने में थोड़ा सा आसानी होगी कि जिस साल मेलविल डेवी जी एक्सपायर हुए थे, उन्होंने जिस साल उनका स्वर्गवास हुआ था, जिस साल वो जिस साल उनका इंतकाल हुआ था, उसी साल ये 1931 में ही डॉक्टर एस आर रंगनाथन सर ने अपने फॉर्मूला या जो five law of library science थे वो पब्लिश किए थे, ठीक है। ये छोटी सी कहानी इसलिए ताकि आपको ये घटना याद हो जाए या ये टॉपिक याद हो जाए कि doctor S R Ranganathan sir ने फर्स्ट टाइम अपने लॉज को कब पब्लिश किया था 1931 में, और किस बुक में, किस बुक में, five law of library science, यही उनकी बुक का नाम था, ठीक। अब हम लोग पढ़ते हैं फाइव लॉ, ये पांच लॉ हैं क्या, ठीक है, इनके बारे में देखते हैं कि ये फाइव लॉज हैं क्या यहाँ पे। चलिए, पहला लॉ, फाइव लॉज में हम लोग पहला लॉ पढ़ रहे हैं, books are for use. Books are for use. Books किसके लिए हैं? यूज करने के लिए। ये साजो सामान नहीं है, ये सजावट की वस्तुएं नहीं हैं, इनका इस्तेमाल करना चाहिए, इनको यूज करना चाहिए। लाइब्रेरी में लॉक करके सजा के अच्छी लग रही हैं किताबें, मोटी मोटी किताबें हैं, भरी पड़ी है अलमारी, इसलिए नहीं है बुक्स। बुक्स किसके लिए हैं? ताकि इनको आके यूजर्स यूज करें, ठीक। Next, every reader his और हर बुक। सभी रीडर, जितने भी रीडर्स हैं, अब वो चाहे पब्लिक लाइब्रेरी हो, एकेडमिक लाइब्रेरी हो, स्पेशल लाइब्रेरी हो, किसी भी लाइब्रेरी के वो रीडर्स हैं, उनकी बुक है। एवरी रीडर हिज और हर बुक। इसका मतलब क्या हुआ? बुक्स फॉर ऑल। किसी से कोई भेदभाव नहीं, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, कहीं से भी किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। अगर आप लाइब्रेरीज में जा रहे हैं और अपनी बुक पढ़ना चाह रहे हैं, अपने मन पसंद की बुक पढ़ना चाह रहे हैं, तो आपके पास कोई कोई भी लाइब्रेरी में जो भी स्टाफ मेंबर है आपको ये मना नहीं कर पाएगा कि आप ये बुक मत, अगर वो बुक अवेलेबल है तो ठीक है, कोई इसने किसी ने इसको इशू करा रखा है, ये बुक अवेलेबल ही नहीं है, फिर आप कहेंगे नहीं सर मुझे बुक दीजिए, ये वाली बुक ला के दीजिए, कैसे नहीं दे सकते आप? मैंने लाइब्रेरी साइंस का फिफ्थ सेकंड लॉ पढ़ा है, एवरी रीडर हिज और हर बुक। जो बुक लाइब्रेरी में अवेलेबल है, शेल्फ में है, और अगर आप उसको एक्सेस करना चाह रहे हैं तो आपको वो बुक मिलेगी। क्यों? क्योंकि लॉ ऑफ लाइब्रेरी साइंस में doctor S R Ranganathan sir ने कहा है कि एवरी रीडर हिज और हर बुक, यानी बुक्स फॉर ऑल। जो बुक्स होती हैं वो सबके लिए होती हैं, ठीक है। कुछ बुक हो सकती हैं जिनको आप इशू करा सकते हैं, कुछ बुक होती हैं जिनको आप इशू नहीं करा सकते, लेकिन पढ़ने के लिए मना नहीं किया गया है, ठीक है। वो इशूबल है या नहीं वो पॉइंट हो सकता है, बट आपको पढ़ने के लिए कोई डाउट नहीं है, पढ़ना ही मिलेगा आपको। चलिए next, every book his every book its reader. अब ये doctor S R Ranganathan sir कह रहे हैं कि बुक को बुक के बुक के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहे हैं कि जो भी बुक होती है ना उसका कोई ना कोई रीडर तो जरूर होता है। ऐसी कोई बुक है ही नहीं लाइब्रेरी में जो कोई पूछ ही नहीं रहा है, जिसको कोई जानता ही नहीं है या जिसको कोई पढ़ना ही नहीं चाहता। ऐसी बुक तो कोई लाइब्रेरी में होती नहीं है। कोई ना कोई बुक तो है या कोई ना कोई रीडर तो है हर एक बुक का, ठीक है। इसको इस तरह समझ सकते हैं, every book in the library must find its reader. और लाइब्रेरियन स्टाफ की जरूरत होती है या लाइब्रेरी को इस तरह से मैनेज करना चाहिए कि उस बुक को, ये जो बुक है उसको उसके रीडर तक पहुंचा दो। हमने सेकेंड लॉ में क्या कहा कि रीडर को बुक तक पहुंचाओ, और इसमें कह रहे हैं कि बुक को रीडर तक पहुंचाओ। एवरी बुक इट्स रीडर और एवरी रीडर इट्स बुक। समझ में आ रहा है? दो दोनों लॉज में कंफ्यूजन नहीं होना है। सेकेंड लॉ में doctor S R Ranganathan focus कर रहे हैं कि जो रीडर है ना, जो ये व्यक्ति है, ये रीडर है, ये लाइब्रेरी में आया है, इसको इसकी ये बुक है, यहां तक पहुंचा दो, ठीक है।
और द सेकेंड केस इज, यहाँ पे एक बुक रखी हुई है शेल्फ में इस, और यहाँ पे एक रीडर है, ये ढूंढ रहा है कब से, बेचारा परेशान है, काश मुझे ये बुक मिल जाती, तो इसको यहाँ तक पहुंचा दो, ठीक है। दोनों चीजें अलग अलग हैं, थोड़ा सा बस अंतर है, बट समझने वाली बात है। अभी जब हम लोग इसका इंप्लीमेंटेशन देखेंगे तो इसको और क्लियर करेंगे। चलिए फोर्थ पॉइंट या fourth law, save the time of the reader. Reader का टाइम क्या करो, सेव करो। इसका मतलब क्या हुआ, डॉक्टर एस आर रंगनाथन सर ने कहा कि जो रीडर होता है ना वो बहुत बिजी पर्सन है और उसके टाइम को किल करना मतलब लाइब्रेरी की इनएफिशिएंसी। तो आप अपने रीडर्स के जितने भी टाइम को सेव करो, और इसके लिए करना क्या होगा, कभी कोई भी लाइब्रेरी रीडर में एंटर करे तो उसको इतनी तरह की सर्विसेज मिलनी चाहिए, वो जिस माइंड थॉट से बुक लाइब्रेरी में एंटर किया है उसका वो पर्पस सॉल्व करो। वो सॉल्व तो होना चाहिए बट मिनिमम टाइम में, कम से कम समय में, ठीक है। Save the time of the reader. A user is suppose to be a very busy person, वो बहुत बिजी है, सो हिज और his her time, his और हर टाइम मस्ट बी सेव्ड, उसका टाइम सेव होना चाहिए। क्यों? क्योंकि doctor S R Ranganathan sir कहते हैं उसके टाइम को किल करने से कोई मतलब नहीं है, आप उसके टाइम को बचाइए, और उसको टाइम को बचाने के लिए हमें बहुत सारे फॉर्मुलेज, बहुत सारे ट्रिक एंड सॉल्यूशन चाहिए होते हैं, जो अभी हम लोग इसमें जब इसका इंप्लीमेंटेशन देखेंगे तो वहां पे डिस्कस करेंगे। चलिए नेक्स्ट हमें और क्या देखना है, फिफ्थ लॉ। फिफ्थ लॉ क्या कहता है, library is a growing organism. Growing, बढ़ता हुआ। लाइब्रेरी ऐसी नहीं कि एक बार बिल्डिंग बना दी, दस पंद्रह बुक रख दिया, जो भी बुक्स नंबर्स थे वो रख दिया और हो गया काम, बस खत्म। दस साल पहले भी वही हालत थी, पच्चीस साल बाद भी वही हालत है। नहीं, ये नहीं होगा। क्यों? क्योंकि लाइब्रेरी को एस आर रंगनाथन सर कहते हैं कि ये ग्रोइंग ऑर्गेनिज्म है, इसमें कुछ न कुछ घटेगा, कुछ न कुछ बढ़ेगा, ज्यादातर निरंतर ग्रोथ होती रहेगी। इसके अंदर ग्रोथ होना चाहिए, जैसे किसी एक बच्चे का होता है, ठीक है। कोई शिशु जब जन्म लेता है, कोई बच्चा जब जन्म लेता है तो वो उतना ही नहीं रहता, उसके साथ उसकी निरंतर ग्रोथ होती रहती है। भले एक दिन में एक पॉइंट ही कुछ ना कुछ बढ़े या कुछ ना कुछ ग्रोथ हो, उसी तरह लाइब्रेरी में होना चाहिए। हर साल कुछ ना कुछ नई बुक्स आनी चाहिए और जो भी पुरानी या आउटडेटेड बुक्स हो चुकी हैं, फट गई हैं, अब उनको हटाना चाहिए, सो that कि नई बुक्स के लिए क्या हो सके, जगह बन सके। और ज़रूरत पड़े तो बिल्डिंग ही बड़ी बड़ी कर लीजिए आप। अगर आपकी लाइब्रेरी इतनी छोटी हो गई है अब टाइम के साथ साथ उसकी रीडर्स बढ़ गए हैं, उसमें उसमें जो different type of study materials थे वो इंक्रीज हो गए हैं, तो अपनी लाइब्रेरी की बिल्डिंग को ही इंक्रीज करिए। और बिल्डिंग को बनाते समय भी ये ध्यान रखिए कि मे भी शायद आज से दस साल बाद हमें अपनी बिल्डिंग के साइज को ही इंक्रीज करना पड़े, इसलिए जो डिज़ाइन है, जो आर्किटेक्चर है, वो इस तरह से होना चाहिए कि आपकी बिल्डिंग की लाइब्रेरीज को कभी भी इंक्रीज किया जा सके, ठीक है, अकॉर्डिंग टू टाइम। चलिए अब हम इसका देखते हैं इंप्लीमेंटेशन, ठीक है।
First law, books are for use, books are for use. इसमें doctor S R Ranganathan sir कहते हैं कि बुक्स की लोकेशन ऐसी होनी चाहिए कि उनको यूज करने का मन करे या उनको यूज करना आसान हो जाए। लाइब्रेरीज में लाइब्रेरीज का अरेंजमेंट इस तरह से करो आप, या इस तरह से रखना चाहिए, उनकी लोकेशन ऐसी बननी चाहिए कि आपको, इसमें एक लाइब्रेरी की लोकेशन के बारे में बात की जा रही है। लाइब्रेरी की लोकेशन का मतलब ये हुआ कि आपकी जो लाइब्रेरी होनी चाहिए वो centre centre of the city होनी चाहिए। ऐसी जगह ना हो कि वहां पे लाइब्रेरियन, वहां पे यूजर्स का पहुंचना मुश्किल हो जाए या यूजर्स प्रॉपरली पहुंच ना पाए, उसको डिफिकल्टी हो। इसलिए रंगनाथन सर ने कहा कि आप अपनी लाइब्रेरी को, मान लो जो आपका सिटी का एरिया है उसके कहीं ना कहीं सेंटर पे रखो, अच्छी अच्छी लाइब्रेरी सेंटर पे हो। अरे अलग अलग सेक्टर्स में भी डिवाइड किया गया हो अगर, तो जो डिस्ट्रिक्ट लाइब्रेरीज बने, जो विलेज लाइब्रेरी बने, जो सेंट्रल लाइब्रेरी बने, वो ऐसी जगह पे हो जहां पे उनका एक्सेस इजीली हो सके, कहीं से भी कोई आके बहुत आराम से आपकी लाइब्रेरी को विजिट कर सके। ये था first law of library science. अगर ऐसा होगा तो क्या होगा, बुक्स यूज होंगी। अदरवाइज अगर आपने लाइब्रेरी को कहीं इस जगह पे बना रखा है जहां से कोई एक्सेस ही नहीं कर पा रहा है लाइब्रेरीज को, तो लाइब्रेरीज में बुक्स का यूज नहीं होगा। ये था फर्स्ट यूज, फर्स्ट लॉ का first implementation. Second, library hours. आपकी जो लाइब्रेरी आवर्स होने चाहिए वो ऐसे होने चाहिए कि यूजर्स के कन्वीनियंट में हो। ऐसा ना हो कि आपने ऐसे जगह पे लाइब्रेरी खोली है जब यूजर्स ही नहीं आते हैं। एक पब्लिक लाइब्रेरी है, मैं एग्जांपल लेता हूँ। पब्लिक लाइब्रेरी का मेन जो ऑब्जेक्टिव होता है कि जो जनरल पब्लिक्स हैं उनको सर्व किया जाए। लेकिन अब जनरल पब्लिक क्या करती है, या उसका एक जो एवरेज शेड्यूल होता है, सुबह उठना, ऑफिस जाना, काम करना, दोपहर का टाइम किसी तरह निकल जाता है, शाम के टाइम में थोड़ा सा जब जो लोग फ्री होते हैं उस समय कुछ पढ़ना चाहें, या सुबह के टाइम में लोग पढ़ना चाहें। सुबह के टाइम ऐसे लोग आएंगे जो वर्किंग क्लास के नहीं है, जो हो सकता है छोटे बच्चे आएँ, हो सकता है कि रिटायर्ड पर्सनस आएँ आपके पास। तो अगर आपने सुबह खोली है तो आपके पास जो यूजर्स होंगे वो ओल्डर्स होंगे, थोड़े से वृद्ध लोग होंगे। शाम के टाइम अगर आप खोलते हैं तो आपके पास स्टूडेंट्स आ सकते हैं, आपके पास यूथ आ सकता है, आपके पास वर्किंग क्लास के लोग आ सकते हैं। तो आपकी जो लाइब्रेरीज होनी चाहिए उसका टाइम ऐसा होना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा यूजर्स आपके पास पहुंच सकें। या अगर आपकी एकेडमिक लाइब्रेरी है, एकेडमिक लाइब्रेरी आपकी एकेडमिक टाइम में चलेगी, आपका जो इंस्टीट्यूशन है, आपका जो स्कूल है, आपका कॉलेज यूनिवर्सिटी है, उस टाइम पे चलेंगी। और अगर आपने पता लगा स्कूल टाइम्स में, स्कूल आवर्स में ही यूनिवर्सिटी सॉरी कॉलेज लाइब्रेरियन को बंद कर रखा है, तो हमारे यूजर्स कैसे आएंगे? इसकी वजह से हमारा जो फर्स्ट लॉ है बुक्स आर फॉर यूज, ये पर्पस सॉल्व नहीं कर पाएगा। ठीक है, इस वजह से आपको लाइब्रेरी के आवर्स पे ध्यान रखना चाहिए, जब आप ओपनिंग आवर्स हो वो ध्यान रखिए।
लाइब्रेरी की बिल्डिंग और उसके फर्नीचर पे भी ध्यान रखना चाहिए सो that कि लाइब्रेरीज को इस रूल से यूज किया जा सके। कैसे? लाइब्रेरी की बिल्डिंग ऐसी होनी चाहिए जो बहुत इजीली एक्सेसिबल हो, उसके उसमें जो इस तरह से सेंटर किया गया है, मतलब कि जो काम किया गया है उस पर, उसमें बहुत इजीली आराम से हो, मतलब उसमें व्हील चेयर भी आराम से जा सके, इजीली एक्सेस हो, उसके रूम्स बहुत ज़्यादा ऊंचे ना हो, इस तरह से ना बनाया जाए कि जो मेन बिल्डिंग है, जो मेन कैंपस है, उसे कहीं दूर कोने में जाके बनाया गया हो, ठीक है, इस तरह से ना हो। रूम्स को इस तरह से डिज़ाइन किया गया हो कि बहुत ईजिली आराम से आप ईजिली आके जितने भी यूजर्स हैं हमारे बैठ सकें। वहाँ का इंटीरियर ऐसा होना चाहिए कि लोगों को जाने का मन करे, इस तरह से इंटीरियर ना बनाया जाए या इंटीरियर को ना रखा जाए कि लोग जाएं और उनको लगे कि ये मैं कहाँ आ गया हूँ। उसी तरह से उनके फर्नीचर को भी इस तरह से अरेंज करिए कि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा maximum to maximum users library में आके अपना टाइम स्पेंड कर पाएँ। ऐसा ना हो फर्नीचर का अरेंजमेंट जहाँ पे लोगों के बैठने में दिक्कत हो, लोगों को ईजिली पढ़ने में दिक्कत हो, चेयर्स ऐसी ना हो, टेबल्स ऐसे ना हो कि यूजर्स उसमें बैठने में कंफर्टेबल ना हो। लाइटनिंग की अच्छी व्यवस्था की गई हो, एयर कंडीशनर्स हो और वेंटिलेशन होना चाहिए, स्मेल्स नहीं आनी चाहिए कोई अनवांटेड अनहाइजीनिक, ठीक है। इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा लाइब्रेरी की बिल्डिंग और उनके फर्नीचर पे ध्यान देते समय। लाइब्रेरी का स्टाफ ऐसा ना होना चाहिए कि यूजर्स को वो प्रमोट कर सके, आप आइए बैठिए लाइब्रेरी में, हम आपको सर्विस देंगे, आपको जो पढ़ना है जैसे पढ़ना है, ठीक है। लाइब्रेरीज का स्टाफ कोऑपरेटिंग होना चाहिए, उनके लाइब्रेरी जब भी कोई लाइब्रेरी में एंटर करे कोई भी स्टूडेंट या रिसर्च स्कॉलर्स, उनको हेल्प करने के लिए इनको पास प्रॉपर ट्रेनिंग और प्रॉपर गाइडेंस होना चाहिए। इस तरह से लाइब्रेरी अगर आप कोई भी स्टाफ यूज करेगा तो हमारा जो फर्स्ट लॉ है बुक्स आर फॉर यूज, ये पर्पस सॉल्व कर लेगा अपना। नेक्स्ट, ओपन एक्सेस होनी चाहिए बुक्स की, बुक्स को क्लोज एक्सेस ना मिले। क्लोज एक्सेस का मतलब है कि अलमीरा है और अलमीरा में आपने बुक्स को बंद कर रखा है, जो यूजर पहुंचा वो सोच रहा है कि मैं ये बुक निकालूं कि ना निकालूं, ठीक है, यहाँ पे इतना बड़ा ताला देखकर उसको लग रहा है पता नहीं बुक मिलेगी कि नहीं, या पता नहीं कोई स्पेशल बुक हो, या फिर अगर आपने बहुत अजीब जगह पे कॉर्नर्स में कुछ बुक्स रखे हैं, ठीक है, तो वो दिक्कत होगी। तो बुक्स को इस तरफ से रखा जाना चाहिए, मतलब ओपन एक्सेस, कोई लॉक ना हो, आप जाइए इजीली से अपने रेफरेंस बुक्स जो भी आपकी मटेरियल की बुक्स हैं वो निकाल लीजिए। बुक्स के सेल्फ में प्रॉपर लेबलिंग होनी चाहिए या उनको इस तरह से डिवाइड किया जाना चाहिए कि कोई भी यूजर बिना ज़्यादा किसी हेल्प के, बिना किसी टेक्निकलिटी को उसके साथ दिक्कत हुए, वो इजीली एक्सेस कर सके, किस, किस कर सके, किसको, बुक्स को, ठीक है। ये पॉइंट है हमारे, या इन सब चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो हमारा जो फर्स्ट पर्पस है लाइब्रेरीज को books books are for use, ये पर्पस हमारा सॉल्व हो जाएगा इन इन रूल्स को अप्लाई करते हुए या इन मेथड्स को फॉलो करते हुए, ठीक है।
चलिए, ये था हमारा फर्स्ट लॉ। फर्स्ट लॉ और इसका ये क्या था, इंप्लीमेंटेशन। क्वेश्चंस कैसे आएंगे एग्जाम्स में? क्वेश्चंस आता है कोई भी एक पॉइंट दे देगा उठा के कि इस वजह से या ये पॉइंट है और उसके में से कौन सा लॉ हमारा इंप्लीमेंट हो रहा है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है, जब आप सारे फाइव के फाइव लॉ पढ़ लेंगे तब आपको ये पॉइंट समझ में आएगा। सेकेंड लॉ क्या कहता है, एवरी रीडर हिज और हर बुक्स। ठीक है, सभी रीडर्स का या जितने भी रीडर्स होते हैं उनका कोई ना कोई बुक्स, उनकी पसंदी कोई ना कोई बुक लाइब्रेरी में होती है। यहाँ पे फोकस किया जा रहा है कि रीडर को कहाँ पहुंचा दो, उसकी बुक के पास पहुंचा दो। ठीक है, books for books are for all, जितने भी रीडर्स हैं उनके पास कोई ना कोई बुक्स होती है और उनको वहां तक पहुंचाओ। एवरी रीडर हिज और हर बुक। इसमें देखते हैं books for all symbolize education for all, सभी के लिए है बुक्स। और ये हमारे जो एजुकेशन फॉर ऑल का जो पॉइंट है उसको भी सॉल्व कर रहा है कि बुक्स जितने भी हैं उनके सबके यूजर्स हैं। Education was not for all, sorry, in the past education was not for all, it was only for the chosen peoples या चूजन फ्यूज। मतलब ऐसे पहले जमाने में होता था कि शिक्षा को एक उच्च वर्ग के लिए माना जाता था, एलिट क्लास के लिए माना जाता था। बट आज के टाइम में एजुकेशन फॉर ऑल के बारे में बात कर रहे हैं हम, और एजुकेशन फॉर ऑल से मतलब है रीडर्स को उसकी बुक तक पहुंचाओ। जो भी रीडर्स है वहां पे उनके हिसाब से कोई ना कोई बुक अवेलेबल है और उस रीडर को उसके बुक तक पहुंचाना होगा। This law this law also advocate the generalization and democratization of library service. हमारी जो भी हमारी जो भी लाइब्रेरीज हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा जनरलाइज करना होगा और डेमोक्रेटाइज करना होगा। इसका मतलब सभी के लिए खोलिए दरवाजे, कोई भी पर्सन कभी भी कोई भी रीडर आके किसी भी बुक्स को एक्सेस कर सकता है अगर वो लाइब्रेरी में अवेलेबल है तो। अगर ये पर्पस सॉल्व होता है तो हमारा सेकंड लॉ इंप्लीमेंट होगा। The library service has become the basic right, ये तो उनका बेसिक राइट है, ठीक है, फंडामेंटल राइट्स कह सकते हैं for all citizens with without any discrimination और डिस्टिंक्शंस। कोई भी भेदभाव किए बिना उनके पास ये बुक्स अवेलेबल होंगी। ये हमारा सेकंड लॉ कोशिश करेगा कि ऐसा हो। इसका इंप्लीमेंटेशन देखते हैं। इसके इंप्लीमेंटेशन में देखेंगे तो ऑब्लिगेशन ऑफ द स्टेट्स, हमारे स्टेट्स के ऊपर ये ऑब्लिगेशन है, मतलब हमारे राज्य सरकार के ऊपर, या स्टेट का मतलब यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, उनके ऊपर ये बाइंडिंग है, उनके ऊपर ये इंप्लीमेंट करने की लाइबिलिटी है कि आप कुछ ऐसे लेजिस्लेशंस बनाइए, लॉ बनाइए जिससे हमारे लाइब्रेरीज का प्रॉपर यूज हो सके और सभी रीडर्स को उनकी बुक तक पहुंचाया जा सके। ये लाइबिलिटी दी गई है इस लॉ के अकॉर्डिंग, ये लाइबल हैं गवर्नमेंट्स कि आप इस तरह का कोई काम करिए सो that कि उसके रीडर्स को उनके बुक तक पहुंचाया जा सके easily.
Obligation of the library authority, library authorities के पास क्या ऑब्लिगेशन है कि उनकी बुक तक पहुंचाने के लिए इस इस लॉ के इंप्लीमेंट के लिए उनके पास है कि आप ऐसी बुक्स सेलेक्ट करिए जिससे रीडर्स बहुत ईजिली आराम से अपनी बुक्स को एक्सेस कर पाए। इसका मतलब ये हुआ कि आपको बुक सिलेक्शन ऐसे करना है कि सभी के रीडर्स के पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान रख के आप बुक सेलेक्ट करिए। ऐसा ना हो कि आप बस एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट को लेकर एक एक स्पेसिफिक यूजर के पॉइंट ऑफ व्यू से बुक्स का सिलेक्शन कर रहे हो। ये बात आपको ध्यान रखिए बुक सिलेक्शन करते समय। ये ये लाइबिलिटी किसके पास होगी? उनके अथॉरिटीज, यानी जो लाइब्रेरी के अथॉरिटीज हैं उनके पास। लाइब्रेरी के स्टाफ्स के पास क्या ऑब्लिगेशंस हैं, क्या लाइबिलिटीज हैं? उसका है कि जब भी कोई यूजर्स आपके पास पहुंचे तो आप उसको as soon as possible actively उसको हैंडल करिए, ठीक है। और जितने भी रीडर्स आते हैं लाइब्रेरी में उनके साथ प्रॉपरली कोऑर्डिनेशन करके उनको उनकी बुक तक पहुंचाने का काम करिए, ठीक है। सभी रीडर्स को उनके बुक तक पहुंचाइए। ये किसकी जिम्मेदारी होती है? जो लाइब्रेरी के स्टाफ्स हैं। रीडर्स के ऊपर भी कुछ ऑब्लिगेशंस डाले गए हैं इस लॉ के अकॉर्डिंग। वो क्या कहते हैं कि देखिए आप रीडर हैं, आपने एक बुक इशू करा ली और वो बुक कहाँ लेके रख गए आप, आपने पढ़ी और आपने प्रॉपर टाइम पे या जो भी टाइम आपके पास अलॉटेड था उस टाइम फ्रेम में आपने वो बुक रिटर्न नहीं की, ठीक है। इससे क्या होगा, मान लीजिए कोई नया रीडर आया और आप क्योंकि बुक लेके बैठ गए हैं तो उस रीडर को उसकी बुक तक पहुंचाया जा सकेगा? बिल्कुल नहीं। इसलिए रीडर्स के ऊपर भी ये इंप्लीमेंटेशन करने का बाइंडिंग है कि आप अगर चाहते हैं कि सेकंड लॉ क्या हो, प्रॉपरली इंप्लीमेंट हो और आपके साथ कभी ऐसा ना हो, तो आप इस बात का भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये था हमारा implementation of second law. Third law देखते हैं। थर्ड लॉ कहता है एवरी बुक, जितनी भी बुक्स हैं, एवरी बुक्स इट्स रीडर। ऐसी कोई बुक है ही नहीं जिसका कोई रीडर है ही नहीं, मतलब कि जितनी भी बुक्स हैं उनका कोई ना कोई रीडर है। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि बुक्स को किसके पास पहुंचाओ, सॉरी रीडर को किसके पास, एवरी बुक इट्स रीडर, जितनी भी बुक्स हैं उनका कोई ना कोई रीडर है। ऐसी कोई बुक है ही नहीं इस धरती पे जिसको कोई पढ़ना ना चाहे, जिसको कोई जानना ना चाहे। इसके लिए इस लॉ को, इसका यूटिलाइजेशन हो, इसके लिए क्या करना चाहिए, रीडर्स को या लाइब्रेरी स्टाफ को ओपन एक्सेस देना चाहिए। अभी हमने डिस्कस किया बुक्स को एलमीरा में लॉक लगा के नहीं रखना है, ठीक है, इनको ओपन एक्सेस देना है। आप जाइए बुक्स के शेल्फ के ऊपर, यहाँ पे आपके सब्जेक्ट्स लिखे गए हैं, ठीक है, उनको प्रॉपरली क्लासीफाई करके रखा गया है। आप जाइए, जो भी आपके सब्जेक्ट्स हों, आपके अलमीरा में आपको पता चल गया यहाँ पे कि आपके हिंदी है, यहाँ मैथ्स है, यहाँ साइंस है, यहाँ बायोलॉजी है, यहाँ फिजिक्स है, जो भी सब्जेक्ट्स आपके पास हैं, आपको जिनकी भी सब्जेक्ट चाहिए आप उनके पास जाइए। यहाँ पे आराम से इजीली एक्सेस कर सकते हैं। बुक सिलेक्शन, बुक सिलेक्शन करते समय भी ध्यान रखना होगा कि आपके जो रीडर्स हैं या जो आपके पास एक स्पेसिफिक टाइप के रीडर्स हैं, उन्हीं रीडर्स के पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखकर आप बुक्स का सिलेक्शन करिए अपनी लाइब्रेरी में। ठीक है, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो ये थर्ड लॉ है ये इंप्लीमेंट हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है सेल्फ अरेंजमेंट। अरेंजमेंट कैसे होना चाहिए शेल्फ्स का? शेल्फ्स का अरेंजमेंट आप इस तरह से करिए कि किसी भी यूजर्स को विदाउट एनी वेरी डिफिकल्टी आप उसको बहुत इजीली आराम से उसके बुक्स तक पहुंचा सकें। कैसे? आप इस तरह से सेल्फ करिए सब्जेक्ट वाइज। यहाँ पे English, Hindi, maths, science, social studies, economics, polity, physics, हर सब्जेक्ट्स की बुक। अगर इतने सब्जेक्ट्स की बुक्स आपके पास हैं तो कोई भी यूजर आएगा, उसको पता है कि मेरी बुक्स यहीं पे अवेलेबल होगी, वो अपने इस शेल्फ को देखेगा और वहां से बुक लेके चला जाएगा। तो बुक्स को कहाँ तक पहुंचाया गया? उसके रीडर तक पास। हमारे पास ये पर्पस सॉल्व। कैटलॉग उसका ऐसा बनना चाहिए लाइब्रेरी का किसी भी यूजर्स के लिए बहुत इजी हो, बहुत आसान हो कि वो अपनी बुक तक पहुंचा सके। क्यों? कैटलॉगिंग अगर आप इस तरह से करेंगे या कैटलॉगिंग करते समय आप ये बात ध्यान रखेंगे कि इस तरह से बनाया जाए या कैटलॉग इस तरह रखा जाए कि सभी यूजर्स बहुत इजीली तक अपनी बुक्स तक पहुंच सकें। रेफरेंस वर्क की सर्विस होनी चाहिए। रेफरेंस वर्क का मतलब कोई लाइब्रेरियन में कोई भी पर्सन आया, उसको एक हेल्प डेस्क मिले, ठीक है, लाइब्रेरी में आते उसको हेल्प डेस्क मिले और वो उसको रेफर करे कि आपसे, आप जिस भी टॉपिक की बुक हमसे रिक्वायरमेंट कर रहे हैं, जिसकी भी रिक्वायरमेंट है आपको, वो आपको इस सेक्शन में मिल जाएगी, उस अलमीरा में मिल जाएगी या इस लाइब्रेरी के इस सेक्शन में आप उसको बुक मिल जाएगी। तो उसको रेफरेंस भी सर्विस देनी चलेंगी और प्लस पब्लिसिटी करनी पड़ेगी। पब्लिसिटी करने का मतलब ये हुआ कि कोई भी बुक अगर लाइब्रेरी में आ रही है, यूजर्स को पता कैसे चले? न्यू अराइवल्स का एक सेक्शन बनाइए, मैगजीन्स बनाइए, आपकी जो लाइब्रेरी की वॉल्स हैं वहां पे इस बात को बताइए कि आप कितने अच्छे एफिशिएंट रूप में इस लाइब्रेरी का इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन कौन से पब्लिकेशन, कौन कौन सी राइटर्स की बुक हमारे पास बहुत अच्छे अमाउंट में अवेलेबल है, जो बहुत डिमांडिंग बुक्स हैं उनके बारे में आप ज़रूर लाइब्रेरीज में कॉर्नर्स में पोस्टर्स लगाइए। तो अगर आपको पब्लिसिटी करनी है या फिर लाइब्रेरीज के जो यूजर्स हैं उनका जो डाटाबेस है उनके पास व्हाट्सएप मैसेज जाए, उनके पास मेल्स जाए, उनके पास अलग अलग सोशल मीडियाज के मेथड से आप उनको पब्लिसिटी करके बताइए कि हमारी बुक्स में, हमारी लाइब्रेरीज में ये रिसोर्स मटेरियल्स अवेलेबल हैं। ओके, तो ये था हमारा बेटा थर्ड लॉ, ठीक है, थर्ड लॉ जिसमें हमने ये समझा कि एवरी बुक, जो भी बुक्स हमारे, उनके कोई ना कोई रीडर होते हैं, हमको वहां तक उनको पहुंचाना है।
Fourth law, save the time of the user. Users के टाइम को सेव करना है, यूजर का टाइम सेव करिए, save the time of the user या रीडर। इसमें क्या कहते हैं, सेव वही ओपन एक्सेस दीजिए। ओपन एक्सेस का मतलब they can get to the relevant shelf, जो भी शेल्फ लगी हो वहां पे जाके अपनी बुक को इजीली ब्राउज कर सकें, ठीक है, आराम से देख सकें और जो भी बुक उनको चाहिए वो वहां से निकाल सकें। ये है हमारा ओपन एक्सेस। अगर ये काम करेंगे तो लाइब्रेरी में जो भी स्टूडेंट आया या रीडर आया उसको पता है कि यहाँ पे शेल्फ्स अरेंज है, वो जाएगा अपने सब्जेक्ट की शेल्फ पे पास और वहां पे देख के बुक्स निकाल लेगा विदाउट एनी टेक्निकल डिफिकल्टीज कि वो जाए पहले कैटलॉग चेक करे, कैटलॉग के बाद उसको पता चले कि कहाँ पे है, फिर वो उसको लेने जाए। इससे अच्छा है ओपन एक्सेस दीजिए, कोई भी सब्जेक्ट की बुक हो आप वो जाके इजीली निकाल सकें। नेक्स्ट, शेल्फ अरेंजमेंट आपका इस तरह से होना चाहिए कि वो बहुत इजीली जाके शेल्फ में भी बुक ढूंढ सकें। शेल्फ तक पहुंचा देना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, शेल्फ को आप इस तरह से अरेंज करिए और उसका सबसे बढ़िया मेथड क्या है, आप सब्जेक्ट वाइज लगाइए, ठीक है, अलग अलग सब्जेक्ट्स की बुक अलग अलग शेल्फ में रखिए, सो that कि जो भी रीडर है, जो भी आपका यूजर है, वो बहुत इजीली एक्सेस कर सके अपनी बुक्स को और उसका क्या हो, टाइम को सेव हो। कैटलॉग और क्लासिफिकेशन इजी होना चाहिए ताकि यूजर्स को भी इजीली आराम से बुक्स मिल सके। कैटलॉगिंग को इस तरह से बनाइए या क्लासीफाई बुक इस तरह से करिए कि लाइब्रेरी के यूजर्स को आप कम से कम समय में सर्व कर सकें और ज़्यादा टेक्निकल चीज़ें हो जाएंगी तो ऑब्वियसली बात है ये यूज़र क्या होगा, उसको बार बार हेल्प डेस्क के पास जाना पड़ेगा और जितने टाइम को वो हेल्प डेस्क पे अपना टाइम बिताएगा उसका टाइम यहाँ पे क्या होने वाला है, किल, खराब होने वाला है, ठीक है, हमारा ये पर्पस सॉल्व नहीं होगा उसकी वजह से। नेक्स्ट है stock room guidance. Stock room guidance मतलब स्टॉक रूम्स, आप एक बार ना, अभी मैं जब ये क्लास आप देख रहे हो, जब भी देख रहे हो, एक बार आप ये स्टॉक रूम सर्च करिएगा, ठीक है। मैं चाह रहा था पिक लगा दूं यहाँ पे, बट वो प्रॉपरली आ नहीं पा रही थी, एडजस्ट नहीं हुई। आप एक बार स्टॉक रूम चेक करिएगा, यहाँ पे ना लाइब्रेरी में बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स बने होते हैं, स्टॉक्स, ठीक है, इनमें बुक्स रखी होती हैं। तो इस तरह का गाइडेंस और स्टॉक रूम के सारे इधर आगे ना सारी डिटेल्स लिखी होती है, जैसे बुक्स की सेल्फिंग करनी होती है। ये सारे गाइडेंस आपको इस तरह से मिलने चाहिए कि आपका टाइम सेव हो जाए, यूजर का टाइम सेव हो जाए, ठीक है। ये स्टॉक रूम का गाइडेंस होता है जिससे लाइब्रेरी में जो भी यूजर आएगा उसको प्रॉपर टाइम मिल जाए। रेफरेंस सर्विसेज, आपका रेफरेंस सर्विसेज इस तरह होना चाहिए कि प्रॉपरली जो भी पर्सन आया लाइब्रेरी के अंदर उसको उसके रीडर उसकी बुक तक पहुंचाओ कम से कम समय में। इसके लिए आपको रेफरेंस सर्विस चाहिए। लाइब्रेरी के एंटर होते ही उसको हेल्प डेस्क मिले, हेल्प डेस्क में एक बंदा बैठा हो, कोई भी पर्सन आए, सर मुझे ये बुक चाहिए, वो रेफरेंस पर्सन या उसको बता दे कि आपकी बुक यहाँ पे है, इस शेल्फ में आप जाएंगे तो आपको ये बुक मिलने वाली है, ठीक है। या कैटलॉग और इंडेक्स देख के वो बहुत ईजिली उनके पास रिफर कर सकें, उसकी बुक को उसकी तक पहुंचा दें। इससे क्या होगा, रीडर का टाइम सेव।
इशू रिटर्न का मेथड बहुत इजी और बहुत कन्वीनियंट होना चाहिए। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करिए, ठीक है, जिससे इशू करते समय बुक या फिर रिटर्न करते समय कम से कम टाइम लगे। जिसको जो बुक चाहिए विद इन अ मिनट और विद इन अ सेकेंड उसको वो बुक अवेलेबल हो जाए, और अगर उसको बुक रिटर्न करनी है तो वो मेथड भी उसके लिए बहुत ईजी हो। अगर हम ये सारे मेथड्स को अप्लाई करते हैं या इम्प्लीमेंट करते हैं अपनी लाइब्रेरीज में, इससे क्या होगा, हमारे रीडर का टाइम सेव होगा और जो doctor S R Ranganathan sir ने लॉज बनाए हैं वो हमारे इंप्लीमेंट होंगे। Next, fifth law, the fifth law, library is a growing organism. Library क्या है? एक ग्रोइंग ऑर्गेनिज्म है, मतलब बढ़ता हुआ। जैसे एक शिशु, एक छोटा बच्चा अपने जीवन काल में कभी छोटा रहता है, फिर वो प्रौढ़ अवस्था में आता है, बड़ा होता है, उसी तरह हमारी लाइब्रेरी है। लाइब्रेरी को भी कभी ना कभी अपने एरिया को, अपने साइज को बढ़ाना होगा, या रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमें अपने आप को लाइब्रेरीज को ग्रो करना होगा। और इसके लिए या ग्रो होती रहे लाइब्रेरी, लाइब्रेरी को ग्रो करना है और होती रहे, उसके लिए हमारे पास doctor S R Ranganathan sir ने फिफ्थ लॉ दिया। फिफ्थ लॉ के इंप्लीमेंटेशन में क्या कहते हैं कि उसका जो साइज है, ठीक है, नंबर ऑफ वॉल्यूम्स, वो डेवलप होगा, वो नए शेप में आएगा और कुछ ना कुछ चेंजेस होंगे ही लाइब्रेरी में। इसलिए जब आप भी लाइब्रेरी की बिल्डिंग को डिजाइन करें, लाइब्रेरी को डिजाइन करें, तो इस बात का ध्यान रखें कि कभी ना कभी फ्यूचर में हमें इस लाइब्रेरी को ग्रो करना है। और लाइब्रेरी की बिल्डिंग प्लान करते समय, लाइब्रेरी के आर्किटेक्चर को बनाते समय इस बात का हमें ध्यान रखना होगा। ग्रोथ कैसी होनी चाहिए? Balanced growth. ऐसा भी ना हो ग्रो करना है, हर साल हजारों बुक्स खरीदे जा रहे हैं, अन अनप्रोडक्टिव बुक्स या अनप्लान्ड बुक्स, ठीक है, इस तरह से नहीं, बैलेंस्ड ग्रोथ होनी चाहिए। जैसे कोई छोटा बच्चा, उसको बैलेंस डाइट दी जाती है, ठीक है, एक छोटे बच्चे की तरह जैसे चाइल्ड ग्रो करता है एडल्ट के रूप में, हर साल कुछ ना कुछ ऐड करिए, जो पुराना हो गया है, जो आउटडेटेड हो गया है उसको हटाइए, ताकि नई बुक्स का और नए तरह के यूजर्स को आप अपनी लाइब्रेरी में अट्रैक्ट कर सकें। आपके पास रीडिंग मटेरियल्स के नंबर्स बढ़ने चाहिए या वैरायटीज बढ़नी चाहिए, बुक्स होनी चाहिए, जर्नल्स होने चाहिए, ऑडियो विजुअल फॉर्म में आपके पास मटेरियल होना चाहिए, ठीक है। बहुत अलग अलग तरह के इंटरेक्टिव मटेरियल्स आप अपने पास रखिए या लाइब्रेरी में रखिए, सो that कि आपके यूजर्स बढ़ें और यूजर्स का वैरायटीज भी बढ़े, सिर्फ एक स्पेसिफिक तरह के यूजर्स आपकी लाइब्रेरी में ना आए। इस बात का ध्यान रखना होता है library is a growing organism में, जो हम लोग देखेंगे। लाइब्रेरी की बिल्डिंग और उनके प्रोविजन को फ्यूचर प्रूफ बनाना पड़ेगा, ठीक है। लाइब्रेरीज ऐसी बने या बिल्डिंग ऐसी बने जो फ्यूचर को ध्यान में रख के बनाई गई हो। Casting of the old books, old books को वीड आउट करना है, ठीक है, हटाना है हमें। ऐसी बुक्स जो पुरानी हो गई हैं, जिनका अब कोई मतलब नहीं है या अब उनके यूजर्स हमारे पास नहीं रह गए हैं या वो फट गई हैं, अब ऐसी बुक हो गई हैं जिनका यूज करना मुश्किल है, उनको हटाना है, ठीक है, वीड आउट करना है।
और कुछ नए बुक्स को, कुछ नई वैल्यूज की बुक्स को हमें मॉडिफाई करना होगा अपनी लाइब्रेरीज में। लाइब्रेरीज का मॉडर्नाइजेशन बहुत ज़रूरी है। टेक्नोलॉजीज के साथ साथ अगर आप अपने आप को अपडेट नहीं करेंगे तो आपकी लाइब्रेरी क्या हो जाएगी, आउटडेटेड। मान लीजिए अगर आपकी लाइब्रेरीज में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है इशू रिटर्न करने में और आपने मॉडर्नाइजेशन नहीं किया, बार कोडिंग जैसी चीज़ें नहीं लगाई या आर एफ I D जैसी चीज़ों को इस्तेमाल नहीं किया, तो क्या होगा, आपकी लाइब्रेरी आउटडेटेड। अगर आपने मॉडर्नाइजेशन नहीं किया आपकी लाइब्रेरी आउटडेटेड, और अगर आउटडेटेड तो ऑर्गेनिज्म क्या हो जाएगा, डेड। और आपके लाइब्रेरी को डेड नहीं होना है, आपको ग्रो करना है, ठीक है। इसलिए कुछ आप ऐसी टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करिए जिसकी वजह से मॉडिफिकेशन हो सके, मॉडर्नाइज हो सके आपकी लाइब्रेरी, ठीक है। सो फ्रेंड्स ये थे हमारे फाइव लॉज, ठीक है, five law of library science. Question कैसे आएंगे? क्वेश्चन आएंगे कि आप में कोई स्टेटमेंट दे दिया जाएगा, कुछ भी आपको बताया जाएगा और उसमें पूछा जाएगा कि ये इम्प्लीमेंटेशन लॉ का, ये किसी भी किसी भी लॉ का एक इम्प्लीमेंटेशन आपको दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि ये इम्प्लीमेंटेशन किस लॉ का है, ठीक है। ओके, प्रदीप कुमार का कमेंट है, सर लाइब्रेरी साइंस किस में पढ़ना है सर, क्या पीआरटी में है, टीजीटी में है या please help sir. Pradeep, library science का एक अलग फोल्डर है, एक अलग वैकेंसी है, ठीक है ना, ये टीजीटी की है ना ये पीजीटी की है, ये नॉन टीचिंग पोस्ट में है, ठीक है। जो नॉन टीचिंग पोस्ट है हमारे लाइब्रेरी में, लाइब्रेरियन को नॉन टीचिंग पोस्ट में रखा गया है, music, physical education and art education, ठीक है, उसमें अलग से है, ये पीजीटी टीजीटी में नहीं है। और अगर आप एप्लीकेशन के बारे में पूछ रहे हो तो एप्लीकेशन लाइब्रेरी साइंस जो संस्कृत गंगा एप्लीकेशन है उसके अलग सेक्शन, एक अलग सेक्शन बनाया गया है लाइब्रेरी साइंस का, आप उसमें देख सकते हैं और उसमें आप देखेंगे तो उसमें सारे मटेरियल्स आपको अवेलेबल मिलेंगे, ठीक है। चलिए सो फ्रेंड्स ये थी आज की क्लास जिसमें मैंने आपको बताया कि हम लोग क्या क्या देखेंगे कि आपसे आपके पास जो क्वेश्चंस आएगा कि कोई भी एक इम्प्लीमेंटेशन दे दिया जाएगा और उस इम्प्लीमेंटेशन से पूछा जाएगा कि ये लाइब्रेरी के किस लॉ से रिलेटेड है, ठीक है, या first law, second law, third law, कुछ ऐसे कनेक्शन बनाए जाएंगे कि ये फर्स्ट लॉ क्या कहता है, इसका इम्प्लीमेंटेशन क्या है, या कोई इम्प्लीमेंटेशन दे दिया जाएगा तो उसे पूछा जाएगा कि इसका कौन सा लॉ है या ये लॉ किस लॉ से इम्प्लीमेंट होता है, ठीक है। I guess तो चीज़ें क्लियर रही होंगी, जब हम लोग इसे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, तब ज़्यादा क्लियरिटी आएगी आप लोग के पास। सो फ्रेंड्स ये थी आज की क्लास। इसकी क्लास के बाद हम लोग जो अपनी नेक्स्ट क्लास रखने वाले हैं, अब I guess so friends कि आपके पास कुछ एक बेसिक आइडिया हो गया होगा इस कोर्स को लेकर कि इस कोर्स को कैसे बनाया जा रहा है।
मैं अब ये वीडियो जो बनाने वाला, इसके बाद ये लास्ट वीडियो है जो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको लाइब्रेरी मिलेगी। कुछ प्रमोशनल वीडियोस मैं आपको दे सकता हूँ, कुछ अलग वीडियोस मिलेगी, या जब हम लोग ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे मे बी तब आपके पास कुछ वीडियोस पहुंचेगी। बट इस चैप्टर के बाद की कुछ वीडियोस जो ऐसी होंगी जो आपको सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन पे मिलेंगी। आपको इस कोर्स से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, पेमेंट को लेकर, कोर्स की डिटेल्स को लेकर, आप शिवम जी को इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, ये नंबर है आपका seven eight double zero one three double four six. इस पे कॉल करके आप शिवम सर से जो भी डिटेल्स आपको चाहिए इस कोर्स से रिलेटेड, वो कोर्स आप पूछ सकते हैं। आई होप की चीज़ें क्लियर होंगी। कोई डाउट होगा तो नीचे कमेंट में डालिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।